कमेंट सेक्शन में बता देना और होब सभी अच्छे होंगे तो चलिए शुरू करते हैं सेल साइकल हैं सेल डिवीशन इक तम दमा के तरीके से इसको खत्म करेंगे पट-पट हो जाएगा टेंसर नी लेने का ठीक है चलिए शुरू करते हैं Are you aware that all organism even the largest start their life from single cell नहीं पता थे शुरू अपने अमको बता दिया कि जिद्रे भी बड़ा इंसान हो जाए बना तो वह एक छोटे सेल सही होता है You may wonder how a single cell then goes on to from such large organism अब फिर हम सोसते है कि भाई यह इतना large बट तुम तो बिलकुल ही नहीं सोतते हो तुम किसके बारे में सोतते हो में को पता है ठीक है चलिए Growth and Reproductions are the characteristic of cell very important line क्या है characteristic of cell की एक तो है उसका growth एक है उसका development growth plus develop growth plus reproduction ठीक है sorry growth plus reproduction ठीक है अपी जिदेलाइन कर देते हूं Growth plus reproduction are the characteristic features of cell अचा बटे मैं question पूछती हूं Growth and differentiation को अगर मैं plus करूंगी तो मुझे क्या मिलेगा मुझे बता देना ठीक है Comment section में ठीक है All cells reproduce by dividing into 2 Which each parental cell giving rise to 2 daughter cell भी चीठ रहे जितने भी cell होते है 2 में डिवाइड करते है और वो 2 में डिवाइड करकर क्या मनाते है 2 अपनी बच्चियां मनाते है मतलब आपकी 2 cells मनाते है ठीक है This newly found cells can themselves grow and divide Giving rise to a new cell population That is formed by the growth And division of single parental and its progeny तो अब ये new daughter cell क्या करेगी अलग जनम देगी अलग cell की population बनाएगी ठीक है In other words Such cycle of growth and division Allow a single cell to form a million of cells तो जब एक cell तूटेगा तूटेगा मेरा cell अब ये दोनों बनाएंगे एक अपना ये अपना बनाएंगे ठीक है फिर ये ये अपना अलग दो बनाएगा फिर ये अपना दो बनाएंगे तो ऐसे करते करते एक large organism हमारे सामने तपक पड़े हैं जिसको अगर आपको देखना हो large organism को अपने आपको जागर mirror में देख ले आपको दिख जाएगा कि वो organism कैसे कैसे multicellular और ढम भाकर जासा बन चुका है ठीक है Cell division is very important process in all living organism very important line ठीक है NCRT ने बोली है कि cell division बहुत जादा important process ठीक है क्यों अगर cell division नहीं होगा तो आप बढ़ोगे कैसे ठीक है During the division of a cell DNA replication and cell growth also takes place ठीक है अभी हाँ पर NCRT क्या बोल रही है कि अगर division of cell हो रहा है तो वहाँ पर कही ना कही DNA भी replicate कर रहा होगा तभी तो equal number पर हमारे दोनों cells के पास DNA जाएंगे ठीक है All these processes cell division DNA replication and cell growth hence after takes place in a coordinate manner to ensure correct division and formation of progeny containing intact genomes तो बहुत precisely बहुत coordinated way में हमें हर चीज देखनी पड़ेगी कि हाँ ये cell ढंग से divide कर रहा है ठीक है The sequence of event by which a cell duplicates genome synthesize the other constitute of the cell and eventually divides into daughter cell is called as cell division क्या बोली NCRT ने? फरपूर English होड़ी NCRT ने और ये सीधा वांसर गई होगी आपकी कोई बात नहीं हम simplify कर देते हैं क्या बटा? The sequence of events by which a cell duplication zero मतलब आपका जो cell है उसमें क्या रहा है बटा? Genome Genome मतलब आपका जो genes है वो replicate कर रहे है duplicate कर रहे है जादा number में बन रहे है Synthesize the other constituent of the cell and eventually divide it to two cells सबसे पहले बिटा देखो यहां मैं समझाती हूँ आपको यह अलग line तो मेरे हमेशा मेरे आपने देखी होगी ऐसे खीची खीचती रहती है कोई बड़ी बात नहीं है इसमें कोई नया आया हो तो देख लेना ऐसा ही होता है हमारे में कि थोड़ा से आपको clear लगे चिके ना चलो रेड़का लड़के डियन है मेरा ठीके अब एक डियन अब इसको हुआई उत्तेज ना इसने बोला तोटने से पहले इसने किया तो जाके यह बना फिर यह धुप्लिकेट कर दिया शोगे मेरे बच्यो तो जाय harus एक बना फिर यह दो में डिवाइड हुआ और एक जो आपका DNA था इनके पास गया एक DNA इनके पास गया Nucleus बनाना बहुत important है तो यह मैंने Nucleus बना लिया तो यही क्या होता है यही चीज को हम क्या बोलते है इसी चीज को मैं क्या बोलती हूँ सेल साइकल क्या बोलते हूँ बटा सेल की साइकल चल रही है ठीक है चलिए Although cell growth in terms of cytoplasmic increase is a continuous process ठीक है Cell growth क्या है बटा एक continuous process है DNA synthesis occurs only during one specific stage in the cell cycle DNA synthesis बस एक बार होता है एक cell की धनिया में अगर उसे बच्चे देने है तो वो सिर्फ एक वक्त का एक वक्त ही होता है ठीक है the replicated chromosome DNA are then distributed to daughter nuclei फिर उसके बाद हम क्या करेंगे बच्चो वो DNA को हम बाद देंगे हमारी property को हम बाद देंगे हमारी daughter cells में ठीक है ठीक है यहाँ पर daughters पर जाता है so males don't have anything right here okay sun cell nuclei है तो मैंने का भी ने सुना मैंने daughter nuclei सुना है तो यह is biology give importance to girls that's okay I think the world should also give them okay half of the countries are already giving but our country is also giving but the boys of our country are not understanding the thing okay still there are many cases so okay that's a that's offending let's concentrate in this chapter right daughter nuclei by a complex series of event during cell division ठीक है now this events are themselves under genetic control तो यह सारे जितने भी आपके अंदर है ठीक है आपके अंदर होंगी ठीक है नव बात करते बाता phases of cell cycle बोर्द इंपॉर्टन है यहार से तो question की बारिश लगती है a typical eukaryotic cell cycle is illustrated by human cell in culture ठीक है this cells divide one in approximately every 24 hours ठीक है तो जो आपके cells है वो हर 24 घंटे में अपने आपको divide करते रहते हैं however this duration of cell cycle can vary from organism to organism and cell and cell type organism से organism, cell से cell type यह changes आपके होती रहती है जैसे east है, east को सिफ 90 minute लगते है अपनी पूरी cycle को complete करने के लिए तो how fast is this east देख रहें बटा, east तो बटा बहुत तेज आत्मी है पतलब इतनी जल्दी कतम 90 minute में उसके replication हो जाती है ठीक है, the cell cycle is divided into two basic interface, M phase ठीक है, मेले के बटा, interface, दूसरे के बटा, M phase चलो देखें, the M phase represents the phase where the actual cell division or mitosis occurs M phase क्या होता है बटा, जहां पर आपका cell division होता है या फिर mitosis महाँ पर आपका होता है उसको हम क्या कहते हैं बच्चों the M phase represents the phase where the actual cell division or mitosis occur कहां पर किस phase में बटा, आपका होता है M phase बढ़ाती हूँ, क्या है M phase, क्या है, ये बटा, metafase है, चीकिए यहाँ अभी मैं बात करती हूँ, यहाँ आजो, यहाँ आजो, यहाँ आजो, यहाँ आजो मेरे अंदर कुछ काम करो, तो बटा, आएगा पहले आपका G1 phase, ठीक है, यहाँ देखो, सेल एक G0 phase पढ़ाओंगी, G0 phase क्या होता है, आगे पढ़ाओंगी, ठीक है, G0 phase पहले आएगा, फिर G1 phase आएगा, फिर यहाँ आपको दिख रहा होगा S phase, ठीक है, याद करो, फिर क आपको यह तो याद हजाएगा कि G0 phase क्या होता है, G1 और S, यह आपको याद होजाएगा कि G0, G1, S और फिर G2, जहाँ प्रोबलम आती है, बिटा, वो यहाँ बर आती है, अब इसका निमोनिक क्या है, बिटा, प्राइम मिनिस्टर, प्राइम, यह बिटा, आपका प्राइ मिनिस्टर, क्या होजाएगा पिटा, मिनिस्टर, ठीक है, यह मिनिस्टर, यह से क्या होजाएगा पिटा, यह से क्या बोला मैंने, आना, क्या बोला पिटा, आना, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर आना, तमिला, तेलंगाना कर लो, तेलंगाना, चली, क्या हुआ, प्राइम मि जरिए प्राइम इनिस्टर अना तयक्वान गान प्रायम मिनिस्टर आना तयक्वान गान चरिए तो पी एमधी ब से यहाँ आउगा प्रोफे às र्युट से यह एना फेसे न राट इनो फेस कि एसे आउगा प्रियस को आप वैसे आप लर्न कर सकते हैं इसको चिक है वैसे तो आप इतनी बार NCRT पढ़ोगे कि आपको रड़ जाएगा पट फिर भी इस निमोनिक इस निदे तो आप जाते हो मूवी देखें चाहिए मूवी के बीच में ताइम पर ब्रेक आता है उसी ब्रेक को समझो कि वह इंटर फेस और वह जो दो है वह आपको मूवी है मतलब वह एंफेस आपका चाहिए इस सिगनिफिकंट तो नोट आट इन 24 आर आवरेशन दूरेशन ओफ सेल साइकल इस यूमन सेल डिवीजिन प्रॉपर लास्ट फॉर एन आर इंटर फेस लास्त मोर देन 95 परसंट ओफ दे सेल साइकल यहापर जो ब्रेक है वह 95 परसंट तक ज्यादा होता है ठीक है चलिए बात करते हैं याँ पर दे एंफेस स्टार्ट विद दे नुउक्लियर डिवीजिन वरी इंपर्टन एंफेस स्टार्ड कैसे होता है बिटा नुउक्लियर डिवीजिन होता है ठीक है corresponding to the separation of daughter chromosome cariokinesis and usually ends with the division of cytoplasm cytokinesis सबसे पहले जो आपके daughter chromosome होती है जो chromosome होती है वो सबसे पहले split करती है और उस splitting को हम क्या कहते है बिटा cariokinesis ठीक है अगर chromosome split हो रहे है तो cariokinesis और खतम कब होंगी बिटा खतम कब होंगी ठीक है क्या होगी बिटा cytokinesis पे ठीक है तो यहां पर क्या बोल रहा है सबसे पहले M phase में क्या होगा nuclear division होगा सबसे पहले replication होगा फिर nuclear diffusion होगा जो आपका replication वाला phase है ना बिटा वो होता है इंटर phase उसके पाद M phase आता है M phase में क्या होता है कि जो cell होता है वो divide करता है divide करता है तो जो उसके इंदर जो हमने replication वाला DNA रखा है जो आपके DNA बनाया अपकी property बनाई है उसका बटवारा होता है पिर बटवारे होने के बार दोनों अलग रहने लगते हैं तो इसको बटवारे के हिसाब से समझो ज्यादा easy पड़ेगा the interface the interface though called the rest phase very important line कि हम interface को क्या बोलते हैं हम interface को बोलते हैं rest phase it is the time during which the cell prepare itself for division and undergoing replication in an order manner बहुत important line नहीं आपके NC8 कि हजार बार NTN आपको पूछा है उसके मौक ले लो या कुछ भी ले लो ठीक है बहुत बार पूछा है कि बाई resting phase क्या है कब DNA replicate करता है कौन सी phase में DNA replicate करता है तो that is your interface ठीक है अब इंटर फेस में तीन फेसें आते हैं that is G1 phase S2 phase and G2 phase जैसा मैंने आपको learn करवा ही दिया था G1 phase corresponds to the interval between mitosis and initiation of DNA replication very important line G phase का बात है बटा actual जो mitosis हो रहा होगा और DNA replication क्या मतलब है बटा DNA replication रूखो मैं आपको बताती हूँ यहाँ पर सबसे पहले आजाओ ठीक है यहाँ पर बहुत खचरा कर दिया है हम इस खचरे को clean कर देते हैं ठीक है यह जो s phase होता है यहाँ पर आपका cell division होता है cell division होता है नहीं नहीं güzel यहां पर पिटा आपका DNA का replication होता है यहां पर पिटा आपका DNA replication होता है यहां पर आपको replica लिख कर दे रही है तो basically यहां पर G1 phase जो आता है वो आपके mitosis मतलब आपके M phase और आपके S phase के बीच में आता है यही NCRT आपको कहने की कोशिश यहां कर रही है ठीक है दूरिंग G1 phase the cell is metabolically active and continuous growth but does not replicate बिटा देखो active है G1 phase में active है और यह again important line है G1 phase में वो active बैठा है ठीक है बट कोई replication नहीं होता यह नहीं और कोई synthesis S or synthesis phase marks the point during which very important line बिटा S phase में क्या होता है बटा आपका DNA हमेशा याद रखो S phase मतलब DNA replication आपकी जहन में यह line 12 तक आनी चाहिए अगर आप 12 में है तो आपकी नीट तक रहनी चाहिए ठीक है ठीक है ठीक है चलिए बात करते है next okay अब during the time the amount of DNA per cell doubles तो DNA क्या अगर बटा डबल हो जाएगा if the initial amount is 2C then it will be 4C बर यहां पर chromosome में कोई भी बदलाव नहीं आएगा chromosome double नहीं करेगा आपका DNA यहां पर double करेगा even after S phase the number of chromosome remains same that is the 2N तो आपका जो number of chromosome रहेगा तो 2N ही रहेगा लेकिन अगर आपका DNA content 2C है तो वो double होकर 4C हो जाएगा कमेंट में बताना अगर 4 है number of DNA तो S phase के बाद यह कितना हो जाएगा ठीक है चलिए in animal cell during the S phase ठीक है animal cell में during the S phase काब की बात हो रहे है बिटा animal cell के अंदर जब S phase चल रहा था DNA replication begin in the nucleus बिटा very important very important line इतनी छुटकी line ऐसे नीचे लिखी हुई है लेकिन हमारा काम है NCRT को पकड़ के रखना ठीक है तो यहां पर क्या लिख रहे है NCRT कि DNA replication begins in the nucleus very important line DNA replication कहां पर होता है nucleus में होता है and centriol duplicates into cytoplasm again need question यह हो जाता है ठीक है यहां लिखके बता देती हूं ज्ञान में रखने अपनी बाते DNA replication कहां होता है बिटा nucleus में होता है और आपका centriol यहां पर कहां पर divide करता है साइटो प्लाजम में समझ आए आपको very good चलिए ठीक है next काम करता है during the G2 phase अब G2 phase में क्या होता है बिच्चो मेरे proteins are synthesized in the preparation for mitosis very important line भाय सहाब इतनी important line है बिटा G2 phase में क्या होता है G2 phase में आपका जो protein होता है उसको हम synthesize करते हैं ताकि वह help कर सके आपकी cell growth में तो हमने क्या-क्या पढ़ लिया एक बार आओ side में CRT side लेके आती है उनको बोलती है चुपचा पिहां पर device करो कि क्या पढ़ा तुमने सबसे बिले बेटा आता है interface और interface जो होता है आपका ठीक है interface जो होता है वह आपका वह होता है 95% जो time लेता है वह यही interface लेता है उसके बाद होता है आपका G1 phase जो आपका G1 phase होता है उसमें cell metabolically active है लेकिन यह क्या है थोड़ा सा weak है थोड़ा बिटा कोई भी है इसल का replication यहांपर डिने का replication नहीं होता पर फिर आता है आपका S phase s phase में क्या होता है बिट्चो मेरे इस फैस िहांड पर आपका डि ने क्या करता है बिट्चा乐 रेपली का करता है रेपली का करता है वेरी गड़ट और आपका G2 phase यहां क्या कर लेता मैं बच्छों G2 phase यहाँ पर protein का synthesize करता है ताकि जो proteins हो वो आपकी help कर सके synthesize में तो I hope आपको यह बात बहुत ही अच्छे से clear होगी चलिए आगे बढ़े ओके चलिए आगे आते हैं क्या लिखा यहां NCRT ने आपको चलिए some cells in the adult animals do not appear to exhibit division very important line कुछ cells है जो डिवाइड ही नहीं करते हैं ठीक है जो आपका दिल है बेटा वो replicate नहीं करता उसकी जो cells होते हैं वो replicate नहीं करते हैं and many other cells divide only occasionally मन किया करेंगे नहीं किया नहीं करेंगे अगर उनके body में कुछ injury या फिर कुछ cell dead हो जाता है तो वो replace करते हैं ठीक है these cells do not divide further exit G1 phase to enter inactive phase called G2 phase G0 phase अब बेटाच यह जी नौट phase क्या होता है ठीक है यह क्या करते हैं यह G1 phase में उतार आते हैं ठीक है पर फिर बोलते हैं मेरको आगे नहीं पड़ना मेरको नहीं करना मेरको नहीं करना मेरको नहीं करना तो फिर यह क्या चले जाएंगे पिटा जी नौट phase में पहले G1 phase में फिलते हैं नहीं करना जी नौट phase में चले गए ठीक है cells in the stage remain metabolically active metabolically मैं active हूँ लेकिन मैं कभी भी कोई भी cell को proliferate नहीं कर पाऊंगा अगर करना भी है तो यह organism के requirement पर depend करेंगे ठीक है समझाए आपको यह NCRT की बहुत important line ठीक है यह जो heart cells वाला यह पूछा गया आपके NCRT ने आपके NEET ने NTA ने ठीक है okay NEET बतला national entrance exam come entrance पुछ ऐसा ही है नाम याद नहीं है मुझे लेकिन ठीक है some cells in the adult animals do not appear to exhibit division like heart cells ठीक है diploid somatic cells animals में जो आपके mitotic cell division कहां पर होते हैं जहां पर somatic cells होते हैं somatic cells क्या होते हैं जर्म cells क्या होते हैं आजाओ NCRT की साइड में समझा दीक है आपकी body में 23 chromosome है very good like highlighter is always giving me a shock okay आपकी body में 23 chromosome है अगर आप इंसान है तो आपकी body में 23 chromosome होगे unless and until आपको कोई disorder ना हो genetic मैं सब को neutral मान के चल रही हूं तो 23 ठीक है एक बच्चा है आपका ही बच्चा है उसको 23 chromosome है ठीक है अब बच्चे सी आपको बहुत अची से समझ आएगगा ठीक है आपका बच्चा है 23 chromosome है ठीक है अब 23 chromosome में से peta 22 chromosome आपके autosomes है क्या है बिठा autosomes क्या है बिठा autosomes ठीक है autosomes है और जो आपके एक single एक chromosome वो आपका germ cell है क्या है बिठा germ cell है ठीक है अब बिठा ये जो autosome होता है इसको हम somatic भी कहती है अब यह होता क्या है यह ओड़ोजोम यह जो आपके skin color आपका nose आपके eyes का color कैसा रहेगा जितना भी आपकी site कितनी है आपके nails की site के होंगे आपके nose कैसे होंगे आपका pigmentation कैसा होगा आपके beautiful beautiful आखे कैसे होंगे आपके बच्चे की तो वह 22 autosomes पर depend करता है जो बात यह germ cell की आती है जर्म सेल का मतलब होता है इसका gender बताने वाला ठीक है एक होता है gender वाला यह आपका gender वाला को हम용 squared भी आपका जो अंडर्गो करता है पर मुयारी तो जो अंडर्गो करता है मिया पढ़ेंगे मियोसिस बिलकुल पढ़ेंगे इसी चैप्टर में करेंगे मियोसिस और यह जो सेल है वो ही कह रही है इंसेयाटी की यह करता है माइटाॉटिक मतलब यहां पर बच्चो कि माइटाॉटिक का मतलब पहले रेप्लिकेट करेगा और फिर डिवाइट करेंगे दो सेल्स बना मेल यहां पर मेल यहां पर हैपलोइट सेल्स डिवाइट बाइट कर लेते हैं मतलल जैसे 23 एक हैपलोइट नंबर है तो हैपलोइट नंबर अपने आप डिवाइट कर रहा है यहां पर हनी भी में ठीक हैं अगेंस दिस प्लांट शो माइट डिविजिन इं बोथ हेपलोई तो भाई चाहे कुछ भी हो दिवाइड तो करना ही है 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 अपलोड और हैपलोड हो कुछ यह सकती हो वाटा पर पैसे खर्चे करने ही है है ऐसे अपलोड आता है ज़हे बार गार होगा तो अगला पाट कल तक आ जयेगा तो अगला पाट कल देखरा मत भूलना एंप व這些 हम अगले पाट में करेंगे तो pourquoi don't forget the live video don't forget to like renowned subscribe my Channel best of luck for your exam I know you will crack the neat like anything okay